Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पर फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब हम लोग करने वाले हैं SSC CGL 2019 के लिए जीके का मॉडल पेपर टेस्ट वन, जिसमें आपके सामने 25 क्वेश्चंस होंगे और उस 25 क्वेश्चंस में से आपका कितना सही होता है ये आपको बताना है। तो चलिए स्टार्ट हो जाइए इस सेशन के लिए और देखना ये है कि आप कितना सही कर पाते हैं और आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपका 10 सही है, 15 सही है, 20 सही है या पच्चीसों का 25 सही है। ठीक है, इसमें current affairs के क्वेश्चंस भी इंक्लूड हैं, तो अगर आप, ये भी आपका टेस्ट हो जाएगा कि आपको current affairs में कितना क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, स्टैटिक पोर्शन का ज़्यादा इसमें पार्ट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो पहला क्वेश्चन है आपका, और एक क्वेश्चन के लिए पाँच सेकंड के लिए टाइम दिया जाएगा आपको। फर्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत कौन था? ये रहा आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो होगा आपका सी, ऑप्शन सी, मेगस्थनीज। ठीक है, सेल्यूकस ने सिंधु नदी पार करके चंद्रगुप्त मौर्य के साथ युद्ध किया था। ठीक है, और उस लड़ाई में सेल्यूकस जो था वो हार गया था और तब सेल्यूकस और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच में एक संधि हुई थी और उस संधि के बाद जो है, जब होने के बाद सेल्यूकस ने क्या किया था, मेगस्थनीज को भेजा था। ठीक है, इंडिया भेजा था, मेगस्थनीज को भेजा था और वहीं इंडिया आकर मेगस्थनीज ने एक बुक लिखा था जो कि काफ़ी प्रसिद्ध है। और ये क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में आ चुके हैं कि मेगस्थनीज ने कौन सी किताब लिखी थी, तो उसका नाम है इंडिका। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ये आपका ऑप्शन सी होगा, मेगस्थनीज। ठीक है, जिनका भी आंसर मेगस्थनीज है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का सबसे पहला समाचार पत्र कौन सा है? इंडिया का जो पहला न्यूज़पेपर था वो कौन सा था? चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है अब, पाँच सेकंड का आपके पास टाइम है। देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो होगा आपका बंगाल गजट। ठीक है, बंगाल गजट जो है वो भारत का पहला समाचार पत्र था जो कि 1780 में कोलकाता से प्रकाशित किया गया था, 1780 से। ठीक है, तो ये सबसे पहला न्यूज़पेपर है, तो जिसका भी आंसर बंगाल गजट है वो उसका आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं के बारे में बताया गया है? आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। चलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, यानी कि पार्ट नाइन ए। ठीक है, पार्ट नाइन ए में ही बताया गया है भारत, भारतीय संविधान के नगर पालिकाओं के बारे में। ठीक है, नगर पालिकाओं का उल्लेख जो है वो भारतीय संविधान के पार्ट नाइन ए में है। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? सरकार के संसदीय रूप का विचार कहाँ से लिया गया है? जो संसदीय रूप का जो विचार है वो कहाँ से अडॉप्ट किया गया है? अमेरिका से, यूके से, आयरलैंड से या रशिया से किया गया है? ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, मेरे हिसाब से सबका आंसर आ गया होगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का हो जाएगा आपका आंसर बी, यानी कि यूनाइटेड किंगडम। ठीक है, यहाँ से लिया गया है, पार्लियामेंट्री फॉर्म लिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि विदेशों में भेजे जाने वाले विभिन्न संसदीय प्रतिनिधि मंडलों के लिए व्यक्तियों का नामांकन निम्नलिखित में से कौन करता है? Who among the following nominates individual for various parliamentary delegation sent to foreign countries? क्या होगा आंसर, जल्दी से बताइए। चलिए, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ये है आपका ए, यानी कि स्पीकर ऑफ लोकसभा। ठीक है, स्पीकर ऑफ लोकसभा जो है वही डिसाइड करते हैं कि कौन सा पार्लियामेंट्री डेलीगेशन को फॉरेन में भेजना है। ठीक है, ठीक है, वही नॉमिनेट्स करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत की निम्न नदियों में से कौन सी डेल्टा नहीं बनाती है? ये जितने भी आप नदी का नाम देख रहे हैं इसमें से कौन सी वो नदी है जो डेल्टा नहीं बनाती है? चलिए, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ये होगा आपका ताप्ती। ताप्ती ही जो है वो रिवर नहीं बनाती है। ताप्ती जो है कैलाश पर्वतमाला के 4164 मीटर की ऊंचाई पर है। ठीक है, और वहां से मानसरोवर झील से निकलती है ये ताप्ती नदी, और ये डेल्टा नहीं बनाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, गुवाहाटी किस नदी के किनारे स्थित है? गुवाहाटी जो है किस नदी के किनारे स्थित है? चलिए, इसका आंसर क्या होगा? चलिए, इसका आंसर जो है ये होगा ब्रह्मपुत्र, जो कि गुवाहाटी जो है ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे स्थित है। चलिए, who among the following implemented the Ryotwari system in Madras? निम्नलिखित में से किसने मद्रास में रैयतवारी व्यवस्था लागू की थी? किसने की थी? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ये होगा आपका बी, यानी कि सर थॉमस मुनरो। ठीक है, सर थॉमस मुनरो ने ही रैयतवारी व्यवस्था लागू की थी, ठीक है, मद्रास में। Next question, Mettur thermal power station is located in. ये आपका Static gk का क्वेश्चन है और इस टाइप का क्वेश्चन टीसीएस बहुत ज़्यादा पूछने लगा है।
तो पावर स्टेशन जो है वो आपको एक बार देख लेना चाहिए। तो मेतूर पावर स्टेशन जो है, ठीक है, मेतूर पावर स्टेशन जो है ये किस कहाँ लोकेटेड है? तो इसका राइट आंसर डी होगा, यानी कि तमिलनाडु। तमिलनाडु में ही जो है वो लोकेटेड है Mettur power thermal power station. Next है Vansda national park is located in which state. जो वस, आ, वस, वंसदा नेशनल पार्क है ये कहाँ लोकेटेड है? तो ये आपका लोकेटेड है, ये आपका लोकेटेड है क्या, क्या आंसर होगा इसका? इसका आंसर होगा डी, यानी कि Gujarat. Vansda national park is located in which state? तो Gujarat. Okay, next question, Zafar is the satellite recently launched by which country? देखिए ये भी हाल में ही बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था जफर, जो कि किस देश ने लॉन्च किया है वो आपको बताना है। जिन्होंने पढ़ा है current affairs अभी हाल एक दो महीने का, वो इसका आंसर बता देंगे। तो जफर जो है ये सैटेलाइट ईरान ने लॉन्च किया है, ठीक है, ईरान ने लॉन्च किया है जफर सैटेलाइट को, ठीक। When was the Ek Bharat Shreshtha Bharat campaigning launched? Ek Bharat Shreshtha Bharat जो है ये कंपेनिंग कब लॉन्च किया गया है? ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार रिपीट भी हुए हैं आपके एग्जाम में, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है ये क्या होगा जल्दी बताइए। चलिए इसका राइट आंसर 2015 होगा। 2015 में ही एक भारत श्रेष्ठ भारत कंपेनिंग जो है वो लॉन्च हुआ था। Next question, who has won the award for best actor at the Oscar award 2020? 2020 का ऑस्कर अवार्ड किसको मिला है ये बताइए आप, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के एग्जाम के हिसाब से। तो इसका राइट आंसर, सॉरी, इसका राइट आंसर सी होगा, जैक्यून फोनिक्स। जैक्यून फोनिक्स को मिला है प्राइज, और ये किस मूवी के लिए मिला है? तो जोकर के लिए मिला है, ठीक है। जोकर मूवी के लिए इस, इनको जैक्यून फोनिक्स को मिला है ऑस्कर अवार्ड, ठीक है। Who has won the Best Actress Award at the 92 Academy Award in California, United States? ठीक है, किसको मिला है बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड, किसको मिला है, अकेडमी अवार्ड मिला है, जल्दी बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा रेनी जेलवेगर, ठीक है, रेनी जेलवेगर को मिला है आपको नाइन्टी सेकेंड अकेडमी अवार्ड, ठीक है, बेस्ट एक्ट्रेस का। चलिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर कि Karbi Anglong wildlife sanctuary located in which states? Karbi Anglong ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ लोकेटेड है, जल्दी से बताइए। Karbi Anglong wildlife sanctuary located in which state? इसका आंसर होगा आपका असम, असम में ही ये लोकेटेड है, ठीक है। वाल्मीकि नेशनल पार्क, चलिए वाल्मीकि नेशनल पार्क ये कहाँ लोकेटेड है ये जल्दी से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बिहार, ठीक है, बिहार में ही वाल्मीकि नेशनल पार्क लोकेटेड है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Abel prize related to which field. Abel prize जो है ये किस फील्ड से रिलेटेड है, ठीक है, इस किस फील्ड से दिया जाता है। तो देखिए यहाँ पर शायद ऑप्शन ही मैंने गलत लिखा है, मैथमेटिक्स के लिए मिलता है, ठीक है ना। तो चलिए इसका आंसर मैं बता दे रहा हूँ, अबेल प्राइज मैथमेटिक्स के लिए मिलता है, तो याद रखिएगा A B E L Abel prize related to which field, तो मैथमेटिक्स। चलिए बताइए next question, which one is weak acid, दुर्बल अम्ल कौन सा है, कौन सा है बताइए तो। अच्छा आंसर आ गया आप लोगों का। चलिए इसका राइट आंसर होगा आपका साइट्रिक एसिड, ठीक है, साइट्रिक एसिड वीक एसिड है। अब देखिए ये मतलब इस एसिड से ज़्यादा कुछ इफेक्ट नहीं होता है, ये देखते नहीं है लेमन, आप नींबू जिसको जानते हैं उसमें वही ना होता है साइट्रिक एसिड। अब ये सब आपका हार्ड एसिड होता है, hydrochloric acid, sulphuric acid, nitric acid. चलिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि which of the following gas is used in cigarette lighter. जो सिगरेट लाइटर होता है उसमें कौन सा गैस यूज होता है, बहुत बार रिपीट क्वेश्चन हुआ हो चुका है ये। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ब्यूटेन होगा, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा, ब्यूटेन। ब्यूटेन गैस ही सिगरेट लाइटर में फिल किया जाता है, ठीक है। Next, who among the following was the religious guru of Shivaji. निम्नलिखित में से कौन शिवाजी के धार्मिक गुरु थे, कौन थे जल्दी बताइए। शिवाजी के धार्मिक गुरु का नाम था रामदास, ठीक है, रामदास ही शिवाजी के धार्मिक गुरु का नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने मुगल शासकों ने सती की प्रथा के खिलाफ कदम उठाए थे? वो कौन से ऐसे मुगल शासक थे, मुगल रूलर थे जिन्होंने सती प्रथा के प्रति जो है अपना कदम उठाया था और उस चीज को बंद करवाने की कोशिश की थी? कौन थे वो मुगल शासक? और इस क्वेश्चन का मेरे हिसाब से आप सभी के पास आंसर होगा, तो इसका जो है राइट आंसर वो होगा अकबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the international custom day is celebrated every year on. International custom day आपको पता होना चाहिए कि डेट से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो इंटरनेशनल कस्टम डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा 26 जनवरी। 26 यानी 26 जनवरी को इंटरनेशनल कस्टम डे मनाया जाता है और भारत में रिपब्लिक डे भी मनाया जाता है, ठीक है। Next question, India's longest electrified train tunnel was inaugurated between Cherlapally and Rapuru in which state? ठीक है, इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट इलेक्ट्रीफाइड ट्रेन टनल है ये, जो है चेरापल्ली और रापुरू के बीच में इनाग्रेट किया गया है। ये कहाँ पे स्थित है, किस स्टेट में है? ये आपका current affairs का क्वेश्चन है।
तो इसका राइट आंसर होगा आंध्र प्रदेश। भारत के जो वाइस प्रेसिडेंट है वेंकैया नायडू, इन्होंने ही इनाग्रेट किया था इस रेल टनल का, इलेक्ट्रीफाइड जो आप ट्रेन टनल देख रहे हैं, इसको वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू ने ही इनाग्रेट किया था। और इस टनल की जो टोटल लंबाई है ये अनबिलीवेबल है, 6.3 किलोमीटर, ठीक है, 6.3 किलोमीटर लंबा है ये, समझ गए। वे what is the currency of Colombia? Colombia का करेंसी का नाम बताइए। करेंसी से भी क्वेश्चन आते हैं, तो कोलंबिया का जो करेंसी है वो है आपका पीसो, ठीक। Next question, last but not the least, how many countries are there in BIMSTEC? ठीक है, ये टर्म शायद आप लोगों ने जिन्होंने नहीं सुना है तो इसका मैं फुल फॉर्म आपको बता देता हूँ। बिमस्टेक का फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, ठीक है, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. और इसके अंदर में टोटल जो है आपके सेवन कंट्रीज जो हैं वो आते हैं। और वो सेवन कंट्रीज कौन-कौन है? नेपाल है, फिर आपको थाईलैंड है, बांग्लादेश है, इंडिया है, म्यांमार है, भूटान है, श्रीलंका है। तो ये जो सात आपके एशियन कंट्रीज जो हैं ये सभी आते हैं बिमस्टेक के अंदर में, और इससे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं इस तरीके से। तो ये रहे 25 क्वेश्चंस आज के पहले मॉक टेस्ट में। पता नहीं आप लोगों को ये सेशन कैसा लगा, जैसा भी लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं अपने तरीके से और अपने तरफ से जो है अपना बेस्ट देना चाह रहा हूँ आप लोगों को रिवाइज़ करने के लिए। पीडीएफ भी मैं आपको दे रहा हूँ, मैथ्स का पीडीएफ, जिन लोगों ने मैथ्स का पीडीएफ डाउनलोड नहीं किया है वो कर लीजिएगा। मतलब जितना इंपॉर्टेंट हो सके उतना इंपॉर्टेंट मैं आपको प्रोवाइड करना चाह रहा हूँ एग्जाम से पहले। और मैं ये भी सोच रहा हूँ कि कल आपका 100 current affairs का वीडियो अपलोड होगा जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उस सेशन को देखना ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.